कई हिस्सों में भीषण गर्मी पड़ रही है। आलम यह है कि पारा 50 डिग्री तक पहुंच गया है। लू के थपेड़ों ने लोगों का घर से निकलना मुश्किल कर दिया है। राजधानी दिल्ली से लेकर बिहार, झारखंड, राजस्थान तक लोग गर्मी के टॉर्चर से परेशान हैं। Delhi-NCR और बाकी राज्यों में गर्मी और कब तक सताएगी, सुनिए इस पर मौसम विभाग ने क्या कहा है।
अगर आप टेम्परेचर्स की बात करें, टेम्परेचर नॉर्थ वेस्ट इंडिया में स्पेसिफिकली सामान्य से ज़्यादा हैं और हमने इसके पिछले दो तीन दिनों से कंटिन्यूस रेड अलर्ट भी दे रहे हैं और हमारा अनुमान ये है कि राजस्थान रीजन वाइज बात करें या स्टेट वाइज बात करें, राजस्थान के लिए पाँचों दिन ही रेड अलर्ट है हमने दे रखा है। उसमें टेम्परेचर 45 डिग्री से ज़्यादा रहेंगे, काफ़ी हिस्सों में इवन कहीं ना कहीं 47 भी पहुंच जाएगा। इसके अलावा अगर पंजाब हरियाणा की बात करें, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण थोड़ा टेम्परेचर ड्रॉप हुआ है, लेकिन इसके बाद फिर ग्रेजुअली दो से तीन डिग्री बढ़ जाएगा और वहाँ पे भी हमने डे टू से रेड अलर्ट दे रखा है, डे टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद अगर आप उत्तर प्रदेश की बात करें, वेस्ट यूपी के लिए भी आने वाले पाँच दिनों के लिए हमने रेड अलर्ट दे रखा है। और अगर आप मध्य प्रदेश की बात करें तो नॉर्थर्न पार्ट ऑफ एमपी, वहाँ हमारा ऑरेंज अलर्ट है, वहाँ भी heat wave to severe heat wave आने वाले पाँच दिनों में हो सकती है।
आपको बता दें कि दक्षिण भारत के कई राज्यों में बारिश की गतिविधियां देखी जा रही है। ऐसे में सुनिए मौसम विभाग ने बारिश को लेकर क्या बताया है।
आप अगर रेनफॉल एक्टिविटी की बात करें तो मैं आपको ये पिक्चर के माध्यम से समझाना चाहूँगा। आप देखिए पूरा क्लाउड पैच जहाँ बना हुआ है, जहाँ अंडमान में भी रेनफॉल एक्टिविटी हो रही है, आने वाले पाँच दिनों में वहाँ हैवी रेनफॉल एक्टिविटी चालू रहेगी। सिमिलरली जहाँ पे एक के तमिलनाडु कोस्ट के ऑफ एक सर्कुलेशन बना हुआ है, वो आने वाले ट्वेंटी फोर आवर्स में लो प्रेशर बन जाएगा, फिर उसका नॉर्थ ईस्टवर्ड मूवमेंट होगा एंड वो फर्दर इंटेंसिफाई हो सकता है। इसके प्रभाव से जहाँ पे पूरा साउथ पेनिनसुलर इंडिया में heavy to very heavy rainfall mean बारह सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल स्पेसिफिकली केरला, तमिलनाडु आने वाले दो तीन दिनों में रहेगी।
पहाड़ी इलाकों में भी मौसम के तेवर एक बार फिर तल्ख होने लगे हैं। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में लू चलने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। IMD की माने तो अगले पांच दिन तक सूबे को भीषण गर्मी से राहत मिलती नजर नहीं आ रही है।
देखिए, और पिछले 24 घंटे की बात करें तो कल शाम के समय में जो हमारा डिस्ट्रिक्ट शिमला है, मंडी है और किन्नौर के कुछ एक क्षेत्रों में हल्की बारिश रिपोर्ट की गई थी, जो सबसे अधिक थी मतलब अमाउंट वाइज वो सलापड़ मंडी में थी 20 एम एम। और उसके बाद अगर सिटी की बात करें तो हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई थी और पॉइंट सेवन के एम एम के आसपास रिकॉर्ड की गई थी शिमला सिटी में। और बाकी अगर तापमानों की बात करें, देखिए कल बिलासपुर और धर्मशाला में हीट वेव कंडीशंस रिपोर्ट की गई हैं। जो सबसे अधिकतम तापमान था वो था नीरी हमीरपुर में 44.2, उसके उपरांत ऊना में भी 40 प्लस था, 43 डिग्री के आसपास, बिलासपुर में 41.6 जहाँ की हीट वेव थी। और सामान्य से जो तापमान था बिलासपुर में 5 डिग्री अधिक था सामान्य से। धर्मशाला में 35.9 था, वहाँ भी हीट वेव थी, चूँकि जो तापमान था सामान्य से 4.7 अधिक था। और आगामी देखिए पाँच छः मतलब डेज़ की बात करें तो देखिए अभी जो weather है आज 21 तारीख से लेकर 26 तारीख तक प्रदेश में मौसम मुख्यतः साफ ही रहेगा। हालांकि देखिए जो कल इवनिंग में जो बारिश हुई है इससे जो मॉइस्चर थोड़ा मतलब अभी है क्षेत्रों जैसे शिमला है, मंडी, इसमें थोड़ी क्लाउडिंग ज़रूर हो सकती है आफ्टरनून के समय में। ऐसे कोई मेजर रेनफॉल की कोई संभावना नहीं है पूरे प्रदेश में ही। और इसके चलते देखिए जो तापमान है जो कल शाम में थोड़ी गिरावट दर्ज की गई थी पूरे क्षेत्रों में जहाँ जहाँ मतलब ये थंडरस्टॉर्म वगैरह विटनेस किए थे, किए मतलब हुए थे। हालांकि जैसे ही weather मतलब खुला है आज तो जो दिन के तापमान है ये ग्रेजुअल राइज करेंगे। देखिए आज 21 और 22 को इतने मतलब 1 से 2 डिग्री राइज कर सकते हैं। फिर देखिए 23 तारीख से पूरे प्रदेश में ही जो तापमान है हमारे जो प्लेन के क्षेत्र हैं, जो मध्यवर्ती क्षेत्र हैं, तो यहाँ पे मतलब 3 डिग्री तक राइज कर सकते हैं। और इसकी संभावना को देखते हुए देखिए प्रदेश में देखिए आज और कल के लिए जो हमारे क्षेत्र हैं ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी और कुल्लू है, कुछ एक क्षेत्र हैं और सिरमौर है, यहाँ पे देखिए हीट वेव कंडीशंस बन सकती हैं। और फिर 23 तारीख से संभावना ये है कि जो हमारे जो जो हिल के एरिया सोलन है, शिमला है, तो यहाँ पे भी हीट वेव कंडीशन बन सकती हैं आगामी तीन दिनों में। तो इसको देखते हुए पूरे प्रदेश में ही हीट वेव का अलर्ट जारी किया है आगामी पाँच दिनों के लिए।
ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ नेशन डिजिटल। शुक्रिया।